blood diamond ये एक 2006 में रिलीज हुई हॉलीवुड फिल्म है, जिसका मूल नाम है। इस फिल्म की कहानी सिएरा लियोनी, एक अफ्रीकन देश में मशहूर कॉन्फ्लिक्ट डायमंड्स पर मबनी है। इस कहानी में मुख्तलिफ कैरेक्टर्स शामिल हैं। वन डैनी आर्चर, लियोनार्डो डिकैप्रियो, एक साउथ अफ्रीकन शख्स है जो डायमंड्स को हासिल करने के लिए किसी भी कीमत पर तैयार है। दो सोलोमन वैंडी, जाइमन हंसू, एक सिएरा लियोनी फिशरमैन है जिसका परिवार डायमंड्स के पीछे दबाव में फंसा होता है। तीन मैडी बोअन, जेनिफर कॉनली, एक अमेरिकन नोवेलिस्ट है जो सिएरा लियोनी आती है और इन दोनों के साथ जर्म का फैसला करती है। कहानी इसी अराउंड घूमती है जब एक खूबसूरत डायमंड मिलता है और ये डायमंड सोलोमन वैंडी के पास पहुंचता है। डैनी आर्चर इस डायमंड को हासिल करने के पीछे भागता है, जबकि मैडी बोअन इंसानियत और जर्नलिज्म की तरफ रुजू करती है। फिल्म इस डायमंड के पीछे होने वाले जांग और आइस कॉन्फ्लिक्ट डायमंड्स के मसले को उजागर करने पर मबनी है। इसमें खून, जानवरशद और इंसानियत की कीमत को आगे रखते हुए दिखाया गया है। फिल्म का एंड भरी है और इंसानियत की जीत को दिखाता है। blood diamond एक अहम फिल्म है जो कॉन्फ्लिक्ट डायमंड्स और उनके माहौल के बुरा असर को उजागर करती है। प्लीज लाइक और सब्सक्राइब आवर चैनल।